तो जी हाँ, बता दें कि इस वक्त की बड़ी अपडेट आ रही है, खुशखबरी आ रही है भारत के लिए। एक बार फिर से नीरज चोपड़ा ने दिलाया है गोल्ड। इस वक्त की बड़ी अपडेट है, खुशखबरी है। वहीं हरियाणा के पानीपत ज़िले से यहाँ पर नीरज चोपड़ा ने एक बार फिर से देश का नाम ऊंचा कर दिया है। बता दें कि टोक्यो ओलंपिक में भारत का ये पहला गोल्ड है। यहाँ पर बड़ी अपडेट आ रही है। 121 साल का इंतज़ार हुआ है खत्म। यहाँ पर एथलेटिक्स में पहला मेडल है हरियाणा के यहाँ पर नीरज चोपड़ा ने दिलाया है। बता दें कि देख सकते हैं नीरज चोपड़ा ने भारत को एथलेटिक्स में अब तक का पहला मेडल दिलाया है। यहाँ पर सत्तासी सत्तासी दशमलव पाँच आठ मीटर थ्रो के साथ गोल्ड मेडल जीता है। तो एक बार फिर से बता दें कि यहाँ पर भारत का एथलेटिक्स में मेडल जीतने का 121 साल का इंतज़ार ख़त्म हो गया है। वहीं जेवलिन थ्रोवर नीरज चोपड़ा ने भारत को स्पोर्ट्स में गोल्ड मेडल दिलाया है। उन्होंने फाइनल में सत्तासी मीटर के बेस्ट थ्रो के साथ गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। नीरज ने पहले अटैम्प्ट में सत्तासी दशमलव ज़ीरो तीन मीटर और दूसरे अटैम्प्ट में सत्तासी दशमलव पाँच आठ मीटर भाला फेंक कर यहाँ पर पहला स्थान हासिल किया है। तो भारत का अब तक का ये सबसे सफल ओलंपिक बन गया है। भारत ने इसमें एक गोल्ड, दो सिल्वर और चार ब्रॉन्ज समेत कुल सात मेडल जीते हैं। 2012 लंदन ओलंपिक में छः मेडल जीते थे। तो यहाँ पर बड़ी खुशखबरी आ रही है। यहाँ पर एक बार फिर से बधाई हो नीरज चोपड़ा। इस वक्त की बड़ी अपडेट है, हर जगह से देश भर खुशी के मारे एकदम खुश है। बड़ी अपडेट आ रही है इस वीडियो में। इतनी जानेंगे। धन्यवाद, जय हिंद।